मुर्दे की आवाज नहीं होती। होती तो आज Motilal Vora चीख चीख कर कह रहे होते अच्छा हमको फंसा रिया है। ये कोई आम बात नहीं है। अपने बचाव में केजरीवाल जैसा धूर्त आदमी अपने बच्चों की झूठी कसम तक खा लेता है। ये तो फिर भी राहुल गांधी के दूर के रिश्तेदार लगते थे। राहुल गांधी ने नेशनल हेराल्ड घोटाले की ज़िम्मेदारी Motilal Vora पर डाली तो इससे ऐसा प्रतीत हो रहा है, मानो अब कांग्रेस अपने सभी पापों की ज़िम्मेदारी वोरा पर ही डालने जा रही है। क्योंकि वोरा स्वयं तो आकर कहेंगे नहीं कि हमने कोई घोटाला नहीं किया, बल्कि हम स्वर्गवासी हो गए, इसलिए हमें फंसाया जा रहा है। राहुल के ऐसे बयानों से और कांग्रेस के नए नए खुलासों से ये प्रदर्शित होता है कि नेहरू से लेकर सोनिया तक हुए सभी कांग्रेसी घोटालों के लिए Motilal Vora ही अकेले जिम्मेदार थे और सब तो देव मानुष थे। नमस्कार, आप देख रहे हैं टीएफआई, जो है देश का सबसे विश्वसनीय ऑल्टरनेट न्यूज मीडिया पोर्टल। मैं पद्माश्री शुभम आपको बताने जा रही हूं कि कैसे कांग्रेस पार्टी स्वर्गवासी Motilal Vora के ऊपर अपने भ्रष्टाचारों की ज़िम्मेदारी डालने में लगी है। तो चलिए अविलंब आरंभ करते हैं। लंबे समय से लंबित मामलों में अब गांधी परिवार को लाइन हाजिर किया जाना शुरू हो चुका है। सात दशकों तक सत्ता पर राज करने वाली इस वयोवृद्ध पार्टी के चश्मो चिराग राहुल गांधी ईडी के सवालों का सामना कर रहे हैं और चूँकि सोनिया गांधी अस्वस्थ चल रही हैं, इसलिए वो पूछताछ में सम्मिलित नहीं हो पा रही हैं। इन सभी घटनाक्रमों में राहुल गांधी के बयान और ईडी को दिए गए जवाब में ये प्रदर्शित हुआ है कि कांग्रेस की सरकार में जितने भी घोटाले हुए हैं, सभी के लिए एक ही व्यक्ति जिम्मेदार थे और वो थे Motilal Vora. राहुल ने हाल ही में नेशनल हेराल्ड मनी लॉन्ड्रिंग मामले में पूछताछ के दौरान पार्टी नेता स्वर्गीय Motilal Vora को याद कर सारा ठीकरा उन्हीं पर फोड़ डाला। प्रवर्तन निदेशालय को राहुल गांधी ने बताया है कि पार्टी नेता स्वर्गीय Motilal Vora ने यंग इंडिया एजेएल सौदा से संबंधित सभी लेन देन की देखरेख की थी। ये मामला चल ही रहा था कि कांग्रेस कवर करने वाले एक वरिष्ठ पत्रकार रशीद किदवई ने एक लेख लिखा। अपने लेख में उन्होंने बताया है कि कैसे कोयला आवंटन की सिफारिश के लिए तत्कालीन प्रधानमंत्री डॉक्टर मनमोहन सिंह पहले मंत्री के पास गए, फिर उन्हें वोरा से मिलने के लिए कहा गया। पीएम होने के बावजूद मनमोहन सिंह यदि Motilal Vora पर आश्रित थे तो इसका मतलब ये है कि कांग्रेस कहना चाहती है कि कोई भी घोटाला हुआ तो उसके कारक और सूत्रधार Motilal Vora ही थे। यूपीए की कमान सोनिया गांधी पर थी, लेकिन डॉक्टर मनमोहन सिंह को Motilal Vora निर्देशित कर रहे थे। यदि ऐसा ही था तो निश्चित रूप से आजादी उपरांत जवाहरलाल नेहरू की चीन परस्त नीतियों के कारक भी Motilal Vora रहे होंगे। पाकिस्तान और चीन को भारत की जमीन दे देने का काम भी Motilal Vora ने ही किया होगा।
और वही क्यों? 1976 में हुआ तेल घोटाला, इससे इंदिरा गांधी और संजय गांधी का नाम जुड़ा है, उसमें भी कहीं ना कहीं Motilal Vora का ही हाथ रहा होगा। फिर उन्नीस सौ सत्तासी में राजीव गांधी द्वारा किया गया बोफोर्स कांड 1980 और 1990 के दौरान भारत और स्वीडन के बीच हुआ एक प्रमुख हथियार अनुबंध राजनीतिक घोटाला था, वो भी निश्चित रूप से Motilal Vora ने ही किया होगा। फिर वर्ष 2008 के समय से कांग्रेस के पतन की कहानी लिख रहे 2G spectrum की बात हो या फिर उसी वर्ष कैश फॉर वोट घोटाले की बात हो, जिम्मेदार Motilal Vora को ही ठहराया जाएगा। फिर आया वर्ष 2010 जब कॉमनवेल्थ घोटाला हुआ। कांग्रेस की नई थ्योरी के अनुसार उसके लिए भी वोरा को ही जिम्मेदार ठहराया जाना चाहिए। फिर 2012 का कोयला घोटाला, जिसके लिए किदवई ने मनमोहन सिंह वाले घटनाक्रम को संदर्भित किया है, उसकी जिम्मेदारी भी किसी और नहीं बल्कि Motilal Vora को ही है। इसके बाद वर्ष 2013 का चौपर घोटाला, जिसे अगस्ता वेस्टलैंड के नाम से जाना जाता है, वो भी किसी और ने नहीं बल्कि वोरा ने ही किया होगा। सौ बात की एक बात यह है कि गांधी परिवार आपदा में अवसर कुछ ऐसे तलाशता है कि मृत इंसान पर ठीकरा फोड़ दो, कौन सा वो आकर झूठला देगा। वर्तमान में राहुल गांधी कुछ ऐसा ही कर रहे हैं। पूरे यूपीए कार्यकाल में किसका प्रभुत्व रहा, कैसे 10 जनपद से इधर का उधर होता रहा था, सब साइड रखते हुए अपनी जान बचाने के लिए Motilal Vora पर दोष डालने की सियासी बिसात बिछा दी गई। एक के बाद एक नए मामले में अब कांग्रेस और उसके चश्मो चिराग राहुल गांधी Motilal Vora को ऐसे निशाना बना रहे हैं जैसे सारा किया धरा वोरा का ही था। गांधी परिवार तो कतई मासूम और भोला भाला है जो कुछ जानता ही नहीं है और जानता ही नहीं था, सब वोरा ही कर रहे थे।